सो गाइस, क्या आप जानते हैं बहुत सारे लोग सिर्फ और सिर्फ एक play to earn gaming platform में Cricket गेम को प्ले करके पर डे अप टू $500 तक अर्निंग कर रहे हैं। अगर आपको याद है कुछ दिन पहले मैंने आपको jump trade नाम का एक एनएफटी मार्केट प्लेस के बारे में बताया था एंड मैंने आपको बताया था कि इस प्लेटफॉर्म पे mcl यानी Meta Cricket League नाम का एक play2earn वर्ल्ड का एक first play2earn cricket game जो है बहुत जल्द लॉन्च होने वाला है। एंड उस वीडियो में मैंने आपको जो गेम का ट्रेलर था वो भी मैंने आपको दिखाया था। आज के इस वीडियो के थ्रू मैं आपको बताऊंगा कि ये जो mcl या Meta Cricket League है, इस गेम का जो वार्म अप टूर्नामेंट है 2 आवर्स का ऑलरेडी सक्सेसफुली कंप्लीट हो चुका है, तो उसका कुछ क्लिप मैं आज आपको दिखाऊंगा। एंड एनएफटी मार्केट प्लेस जो jump trade है, इससे यूज़ करके कैसे आप जो है अर्निंग कर सकते हैं पर डे अप टू $500 तक, इसके बारे में मैं आज आपको बताऊंगा। सो आपको क्या करना है, इस वीडियो में एंड तक बिल्कुल बने रहना है। पहली बार अगर आप हमारे चैनल में आए हैं तो मेक श्योर कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर ले। सो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो मैं आपको बता देता हूं कि jump trade के बारे में एक एनएफटी मार्केट प्लेस है एंड jump trade ने ही एक गेम को लॉन्च किया, वर्ल्ड का एक पहला आप कह सकते हो कि play2earn cricket game, जिसका नाम रखा गया है Meta Cricket League. मैं आपको बता देता हूं कि, अ, इंटरनेट पे बहुत सारे गेमिंग प्लेटफॉर्म है जहां पर आप लूज करेंगे या विन करेंगे, ये डिपेंड करता है आपका लक के ऊपर। लेकिन ये ऐसा कोई गेम नहीं है, टोटली ये डिपेंड करेगा आपके स्किल्स के ऊपर। अ, जितने भी नाइन्टीज़ के किड है, मुझे पता है, अ, आपको शायद याद है कि, अ, स्टार्टिंग में आप ये स्पोर्ट्स एंड और भी अलग-अलग क्रिकेट्स का गेम खेलते थे, कुछ उसी तरह यहाँ पर गेम्स है। एंड मैं आपको बता देता हूँ कि इसमें अर्निंग करने के लिए, अ, आप जब भी आपका जो बैट्समैन है वो रन स्कोर करेगा आप उस टाइम पे अर्निंग कर सकते हो। जब भी आपका बॉलर विकेट लेगा उस टाइम पे आप जो है, अ, पैसे कमा सकते हो, आपको रिवॉर्ड पॉइंट मिलेगा। सो ये ऐसा कोई गेम नहीं है कि जहाँ पर आपका लक डिपेंड है। अगर आपका गेमिंग स्किल सही है, अगर ये स्पोर्ट्स एंड और भी अलग-अलग जो Cricket का गेम था इतने दिनों से आप प्ले करके आ रहे हो, सो ये सभी गेम्स अगर आप अच्छे से प्ले कर लेते हो तो इसमें भी आपके पास बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी है, आप प्ले करके अर्निंग कर सकते हो। एंड मैं आपको बता देता हूँ कि अब आप सोच रहे हो कि ये जो, अ, गेम है इसमें आपको प्ले कैसे करना है, तो इस गेम को प्ले करने के लिए आपको सबसे पहले jump trade का जो मार्केट प्लेस है, मार्केट प्लेस से दो एनएफटी बाय करना होगा। अगर वेबसाइट में आके अगर आप स्क्रॉल डाउन करेंगे बहुत सारे एनएफटीज को आप देख पाएंगे। Minimum 1 batsman and 1 bowler आपके पास होना होगा तो ही आप गेम को प्ले कर सकते हो। एंड याद रखिए minimum 1 batsman and 1 bowler को जब आप जो है बाय करेंगे एनएफटी को, उसके बाद आप गेम प्ले करके जो रिवॉर्ड्स आपको मिलेगा उससे तो आप पैसे कमा ही सकते हो। उसके साथ साथ सपोज कि आपने अभी एनएफटी को बाय किया, एनएफटी का प्राइस अभी कम है, दिन पे दिन और भी ज़्यादा यूज़र्स जुड़ते जा रहे हैं जंप डॉट ट्रेड के साथ। एंड आपको पता है जब भी कोई एनएफटी को ज़्यादा बाई किया जाता है तो आने आगे जाके उस एनएफटी का प्राइस भी इंक्रीज होगा। यानी दो तरह से आप इस प्लेटफॉर्म से अर्निंग कर सकते हो। एक तो पहले गेम को प्ले करने के लिए आपको एक बैट्समैन और एक बॉलर का एनएफटी को बाय करना होगा। सो उस एनएफटी को यूज़ करके जब आप गेम प्ले करेंगे उसमें आप अर्निंग कर पाएंगे। एंड उसके साथ साथ अगर आपको इन फ्यूचर में लगे कि आपको और गेम प्ले नहीं करना है, फिर भी आप जो आप इन्वेस्टमेंट किए थे इन एनएफटी को जो आप बाय किए थे उससे आप हाई प्राइस में सेल कर सकते हो। क्योंकि गेम का भी अगर आप देखें इंडिया में एंड पूरे वर्ल्ड में क्रेज़ बहुत ज़्यादा है, बहुत सारे लोग इस गेम को प्ले करने के लिए एनएफटीज़ को बाय कर रहे हैं। सो अभी जो आप देख पा रहे हो जो एनएफटी आपको जितने प्राइस में मिल रहा है, आने वाले दिनों में और भी ज़्यादा लोग जब इस एनएफटी को बाय करके गेम को प्ले करेंगे तो एनएफटी का प्राइस इंक्रीज होगा। यानी दो तरह से आप अर्निंग कर पा रहे हैं, गेम प्ले करके तो आप अर्निंग कर ही रहे हैं। एंड अगर आप गेम पे आपका इंटरेस्ट नहीं है, सिर्फ एनएफटी को भी बाय करके आप रख सकते हो, रख के आगे जाके आप हाई प्राइस में उसे सेल कर सकते हो। यानी दोनों ही स्कोप अर्निंग करने का इसमें आपके पास है। तो सबसे पहले तो मैं आपको यहाँ बता देता हूँ कि इनका एक जो वार्म अप टूर्नामेंट था उसका कुछ क्लिप मैं आपको प्ले करके दिखाऊंगा, उसे आप देखिए। एंड जब भी एक गेम स्टार्ट हो जाएगा उस टाइम पे आप जो है बहुत इजीली प्ले कर सकते हो। लेकिन उसके लिए सबसे पहले आपको एनएफटी को बाय करना है, जिसका लिंक ये जो वेबसाइट है, वेबसाइट का साइन अप लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। सिंपली मार्केट प्लेस में जाके आप जो है एनएफटी को बाय करके रख सकते हो। तो चलिए सबसे पहले तो हम क्लिप को देख लेते हैं कि जो वार्म अप टूर्नामेंट था उसका क्लिप। तो जैसे कि आप देख पा रहे हो जो गेम का ग्राफिक्स है वो बहुत ही अच्छा है, हाई डेफिनेशन है। एंड उसके साथ साथ मैं आपको बता देता हूँ कि इससे पहले सेम आप बहुत सारे गेम गेमिंग प्लेटफॉर्म में गेम खेलते थे जस्ट एंटरटेन एंटरटेनमेंट के लिए, लेकिन इसमें आपको एंटरटेनमेंट भी मिलेगा। उसके साथ साथ अगर आपका गेमिंग स्किल सही है उससे आप जो है अर्निंग भी कर सकते हो बहुत अच्छा खासा। सो इसमें आप देख सकते हो जब भी आपका जो एनएफटी बैट्समैन को आप जो है चूज़ किए हो या बाय किए हो उससे आप गेम खेल रहे हो, अगर आपका बैट्समैन रन स्कोर करे उस टाइम पे भी आपको रिवॉर्ड मिलेगा, या आपका बॉलर जब विकेट ले उस टाइम पे भी आपको रिवॉर्ड मिलेगा।
सो, जैसे कि आप देख पा रहे हो कि यहाँ जो भी गेम है आप देख पा रहे हो वो विन हो चुका है एंड जो रिवार्ड पॉइंट है वो भी आप देख पा रहे हो साथ ही साथ मिल चुका है। सो गाइस कुछ इसी तरह बहुत इंटरेस्टिंग सा एक गेम है। नेक्स्ट वीडियो में मैं कोशिश करूंगा कि आपको लाइव जो एनएफटी है उसे बाय करके गेम कैसे प्ले किया जाए वो स्टेप बाय स्टेप बताने। लेकिन मैं आपको बता सकता हूं कि ये, ये जो गेम है क्रेज़ बहुत ज़्यादा लोगों में है, तो आने वाले दिनों में आपको इस गेम पे और भी ज़्यादा लोगों का क्रेज़ देखने को मिलेगा। सो अभी आपको क्या करना है, जो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया गया है उसमें से आपको जल्द से जल्द कोई भी एनएफटी को बाय कर लेना है, मिनिमम एक बॉलर एंड एक बैट्समैन को। मैंने आपको जो फ़ायदा है पहले बता दिया, अगर आप गेम प्ले नहीं करना चाहते हो फिर भी आगे जाके एनएफटी को आप हाई प्राइस में सेल कर सकते हो। एंड अगर आप गेम प्ले करते हो उसके साथ साथ एनएफटी का प्राइस इंक्रीज होने का जो प्रॉफिट है उसको तो आपको मिलेगा ही, उसके साथ साथ गेम प्ले करके भी आप पर डे अप टू $500 तक भी अर्न कर सकते हो। सो आई होप कि ये वीडियो आपको सही लगा है। वीडियो को अगर सही लगे एक लाइक आप बिल्कुल कर दीजिए एंड बहुत जल्द मिलते हैं लाइव गेम का जो वीडियो है वो बहुत जल्द मैं आपको जो है चैनल में आने वाला है एंड मैं आपको लाइव गेम प्ले करके भी दिखाऊंगा एंड कैसे एन एफ टीज़ को बाय करना है वो भी बताने का कोशिश करूंगा। सो, इस वीडियो में इतना देर तक बने रहे उसके लिए आपको बहुत बहुत थैंक्स। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और एक इंटरेस्टिंग सा टॉपिक के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।